Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे ba द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर ancient history के syllabus के बारे में। अगर आपका सब्जेक्ट जो है ancient history है और आप थर्ड सेमेस्टर का पेपर दे चुके हैं और आप सोच रहे हैं कि आगे हमको क्या पढ़ना है, ठीक है, तो बिल्कुल ये टेंशन ना लें कि हम पास होंगे कि फेल होंगे, आप पास ही होंगे, ठीक है। अब आप लोग पढ़ाई शुरू कर दीजिए जो है 4th semester की, और मैं syllabus लेकर के आ ही चुका हूँ, तो बिल्कुल टेंशन अब आपको नहीं लेना है। ancient history के syllabus में आपको political history of south India पढ़ना है। 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी तक के इतिहास के बारे में आपको जानना है, यानी कि 100 ईस्वी से लेकर के आपको 1300 ईस्वी तक का इतिहास पढ़ना है, लगभग 1200 वर्षों का जो इतिहास है वो भी political history of south India, दक्षिण भारत का राजनीतिक इतिहास आपको समझना है, ठीक है। उत्तर भारत का नहीं, दक्षिण भारत का राजनीतिक इतिहास आपको पढ़ना है 100 ईस्वी से लेकर के 1300 ईस्वी के बारे में। ancient history का syllabus है, ध्यान रखिएगा। सभी विश्वविद्यालयों के लिए यही syllabus है। आप किसी भी विश्वविद्यालय के छात्र छात्राएं हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सभी विश्वविद्यालयों में यही syllabus आपको पढ़ना पड़ेगा। आइए जानने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन सी डायनेस्टी आपको समझनी है, ठीक है। आइए जानने का प्रयास करते हैं। बहुत ही बारीकी के साथ हम लोग जो है इन चैप्टर्स को अध्ययन करेंगे। हालांकि अभी आप जान लीजिए कि आपको पढ़ना क्या-क्या है, ठीक है, ताकि एक आपको पॉइंट आप भी मिल जाए, एक दायरा, एक क्राइटेरिया आपकी फिक्स हो जाए कि आप हमको आखिरकार जानना क्या-क्या, पढ़ना क्या-क्या। पहले चैप्टर में आपको क्या पढ़ना है भाई, सबसे पहली बात, जब भी आप इतिहास पढ़ेंगे तो एक चैप्टर तो आपको जो है फालतू का यही पढ़ना होता है। फालतू का क्या, सबसे इम्पोर्टेंट वही होता है पहला ही चैप्टर। पहला चैप्टर में मतलब कि अध्ययन के स्रोत यानी कि सोर्सेस ऑफ स्टडीज़, ये आपको किसी भी, अगर आप इतिहास पढ़ रहे हैं, कोई भी समय काल का इतिहास पढ़ रहे हैं, तो चूंकि उस समय का इतिहास, इतिहास चूंकि वर्तमान की घटनाएं तो होती नहीं है, इतिहास जो होती है वो अतीत की घटनाएं होती हैं, और अतीत में चूंकि ना हम थे ना आप थे, तो इसीलिए हमको ये पहले जानना होगा कि हम जो पढ़ा रहे हैं और आप जो पढ़ रहे हैं ये क्या है, ये अतीत की घटनाएं हैं, यानी कि बीत गई घटनाएं हैं। तो जब बीत गई भैया तो हम कैसे बताएंगे कि उस समय कैसा हो रहा होगा, चूँकि जब हम उस समय थे नहीं, तो हम ऐसे जान पाते हैं चूँकि हमने कई पुस्तकें पढ़ी हैं, या जो मास्टर लोग होते हैं या जो एक प्रकार से syllabus बनाने वाले लोग होते हैं वो इसीलिए इसको रखते हैं। क्यों रखते हैं? चूँकि आपको ये पता चले कि जो हम बता रहे हैं वो सही हो, प्रमाणिक हो। क्यों? चूँकि कोई पुस्तकों का नाम बताएंगे हम, चूँकि उस पुस्तक में ये बातें लिखी हैं, हम ये बताएंगे कि भाई उस सिक्के पर उस राजा की चित्रकारी मिली है। तो इस तरीके से अध्ययन के स्रोत यानी कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो कहाँ से लेकर के पढ़ाया जा रहा है, यही होता है अध्ययन का स्रोत। तो इसके बारे में समझेंगे। अध्ययन के स्रोत में आप सभी लोगों को पता ही होगा क्या-क्या पढ़ना होता है। अध्ययन के स्रोत में आपको मुख्य रूप से तीन चार चीज़ें आपको ध्यान देनी होती है। तीन प्रकार के स्रोत होते हैं। एक होता है आपका जो है खास करके साहित्यिक स्रोत, जिसमें आप आप साहित्यिक स्रोतों में आप देखते हैं कि जिसमें पुस्तकें वगैरह होती हैं, ठीक है। कुछ होते हैं आपके जो है ये विदेशी यात्री आते हैं उस समय उनकी पुस्तकें होती हैं, ठीक है। और कुछ जो तीसरा होता है वो होता है सिक्के मिल जाएं, कुछ अभिलेख मिल जाएं उसके माध्यम से, ठीक है। तो पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत और विदेशी यात्रियों के विवरण, इनसे हमको इतिहास के बारे में पता चलता है, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा। तो बहुत ही बारीकी के साथ अध्ययन करेंगे हम इन चीज़ों का। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, सॉरी दूसरा प्रश्न आप देखिएगा, संगम साहित्य के बारे में समझेंगे। संगम युग, संगम साहित्य में राजनीतिक संरचना कैसी थी उसके बारे में बारीकी के साथ अध्ययन करेंगे। Political structure in Sangam literature यानी संगम एज। संगम साहित्य की अगर बात की जाए तो दक्षिण भारतीय इतिहास का क्रमबद्ध और सुव्यवस्थित ज्ञान जो है सबसे पहले संगम साहित्य से ज्ञात होता है। संगम साहित्य की रचना सौ ईस्वी से लेकर के दो सौ ईस्वी के बीच में हुई थी और इसी अवधि को संगम युग के नाम से जाना जाता है। सौ ईस्वी से लेकर के लगभग 250 ईस्वी तक का जो इतिहास है इसको आप लोग जानते हैं दक्षिण भारत में संगम युग के नाम से जाना जाता है। संगम की अगर बात की जाए तो तीन संगम जो है आयोजित किए गए थे, प्रथम संगम, द्वितीय संगम और तृतीय संगम। प्रथम संगम की बात की जाए तो इसका आयोजन पांड्य शासकों की राजधानी मथुरा यानी कि मदुरई में हुआ था। मदुरई को अब समुद्र में विलीन माना गया है कि अब वो विलीन हो गया है। और प्रथम जो संगीति हुई थी या प्रथम संगम साहित्य जो हुआ था, प्रथम जो संगम हुआ था उसके अध्यक्ष थे अगस्त्य ऋषि। अगस्त्य ऋषि को ही दक्षिण भारत में आर्य सभ्यता का प्रचारक माना जाता है। प्रथम संगम में लगभग पाँच सौ उनचास सदस्य सम्मिलित हुए थे, ठीक है। और खास करके आप देखेंगे इस आयोजन में लगभग चौवालीस सौ निन्यानवे विद्वानों को कवियों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत की थी और खास करके उन रचनाओं के प्रकाशन की अनुमति भी मिल गई थी। प्रथम संगम साहित्य को पांड्य वंश के लगभग नवासी राजाओं ने संरक्षण दिया, ये बात ध्यान रखेंगे। और इस अवधि में आप देखते हैं संगम परंपरा में चौवालीस वर्षों तक मानी जाती है और इस मतलब इसकी अवधि संगम परंपरा में चौवालीस सौ वर्षों तक मानी जाती है। और इस संगम काल में जो है आप देखते हैं अकट्टियम और अगस्त्यम नामक प्रमुख ग्रंथ जो है वो संकलित हुए थे। हालांकि आप देखेंगे फिर द्वितीय संगम आता है। द्वितीय संगम की अगर बात की जाए तो द्वितीय संगम जो है ये आयोजन जो है पांड्य शासकों के अन्य नगर कपाटपुरम या जिसको बोलते हैं अल्लवाई, अलवाई में आयोजित किया गया था। इसके मतलब कि अध्यक्ष भी अगस्त्य ऋषि ही थे। द्वितीय संगम का संस्थापक माना जाता है अगस्त्य ऋषि को, ठीक है। और संगम परंपरा में इनमें उनचास राजाओं मतलब उनचास सदस्यों के सम्मिलित होने का उल्लेख मिलता है और लगभग उनसठ राजाओं या शासकों ने संरक्षण दिया था इसको। इसमें सैंतीस सौ कवियों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत करी थी और उन्हें प्रकाशित होने की अनुमति प्राप्त थी। सैंतीस सौ वर्षों तक यह संगम चलता रहा, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। इस आयोजन के संकलित ग्रंथों में तोलकापियम नामक ग्रंथ जो है बड़ा फेमस है, तमिल व्याकरण का ग्रंथ है ये तोलकापियम। और अगस्त्य ऋषि के शिष्य थे तोलकापियर, उन्होंने ही इस रचना को लिखा था, ये बात ध्यान रखेंगे। उसके बाद में तीसरा संगम आता है, वो आता है तृतीय संगम, थर्ड संगम। तृतीय संगम की अगर बात की जाए तो इसका आयोजन किया था पांड्य शासकों की राजधानी मदुरई में हुआ था तीसरा। और खास करके आप देखेंगे उनचास राज्यों ने भाग लिया था इसमें, चार सौ उनचास कवियों और विद्वानों ने अपनी रचनाएं प्रस्तुत करी थी। और आप देखते हैं उनचास पांड्य शासकों से संरक्षण प्राप्त था इसको, 1850 वर्षों तक चलता रहा। इसके अध्यक्ष थे नक्कीर तृतीय संगम के। तो इस तरीके से इसमें तीन ग्रंथ बड़े फेमस फेमस प्राप्त हुए हैं, जिसमें जो है पुत्थु जो है पत्थु पातु एक ग्रंथ एक है, इत इत्थु थोकै एक ग्रंथ है, मतलब कि थोड़ा सा दक्षिण भाषा में। इसके अलावा एक और ग्रंथ आपका मिलता है इसमें जो है, और तमाम प्रकार के ग्रंथ हैं। हालांकि एक और ग्रंथ है पादिनेन कील कनक्कू, ये तीन चार ग्रंथ इसके बड़े फेमस हैं। संगमकालीन महाकाव्यों में खास करके शिल जो है शिल्पा शिल्पादिकारम और मणिमेकलई, जीवक चिंतामणि, ऐसे तमाम ग्रंथ मिले हैं जिनसे हमको जानकारी मिलती है। संगम साहित्य से आपको कई चोल राज्यों के बारे में, ठीक है, चेर राज्यों के बारे में, और इसके अलावा आप देखते हैं पांड्य राज्यों के बारे में आपको विधिवत जानकारी मिलती है। जो तीन दक्षिण के शासक हैं उनके बारे में विधिवत जानकारी आपको मिलती है। तीसरा जो चैप्टर आपको पढ़ना है वो कौन सा चैप्टर है? तीसरे चैप्टर में आप पल्लव वंश के बारे में पढ़ेंगे। पल्लव डायनेस्टी आपको पूरी पढ़नी है, पल्लव के बारे में, पल्लवों के बारे में उनकी उत्पत्ति कैसे हुई है पूरा विस्तार से हम लोग समझाने का आपको प्रयास करेंगे, ठीक है। दक्षिण भारत में आंध्र सातवाहन वंशों के बाद में, मतलब कि बाद पल्लव राजवंश का जो उदय होता है उसके बारे में हम लोग जानने का प्रयास करेंगे, ओके, विस्तार से हम समझेंगे। और चौथे चैप्टर में हम लोग राष्ट्रकूट वंश के बारे में समझेंगे। फिर उससे राष्ट्रकूट वंश के बारे बाद में हम लोग वातापी के चालुक्य वंश के बारे में जानेंगे। वातापी के चालुक्य वंश के बारे में विस्तार से हम लोग पढ़ेंगे, वहाँ पर कौन सा शासक इंपॉर्टेंट है उन सभी के बारे में जानेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में बेंगी के चालुक्य वंश के बारे में समझेंगे, चालुक्य डायनेस्टी ऑफ बेंगी, इसको समझेंगे विस्तार से। तो ये सब प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये मतलब कि सॉरी प्रश्न क्या, मतलब यहाँ से जो प्रश्न पूछे आते हैं छठवें चैप्टर से बेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, वातापी के चालुक्य, यहाँ से बहुत प्रश्न परीक्षा में आते हैं, ठीक है। तो ये तीन चैप्टर बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। ये भी मैं इसीलिए बता रहा हूँ ताकि जो है आप इन चैप्टर्स को ध्यान से अभी से अगर ध्यान दीजिएगा तो आपका काम हो जाएगा, बहुत अच्छे तरीके से आप नंबर पाएंगे। कल्याणी के चालुक्य वंश के बारे में फिर जानना चाहिए सतवें चैप्टर में हम लोगों को। कल्या चालुक्य डायनेस्टी आप कल्याणी, फिर चोल वंश के बारे में पढ़ना है हमको, चोल डायनेस्टी के बारे में, ठीक है।
टोल चोल डायनेस्टी डायनेस्टी के बाद में हमको सुदूर दक्षिण के चेर और पांड्य राजवंश के बारे में जानना है, ठीक है। चेर और पांड्य डायनेस्टी जिसमें गंग डायनेस्टी, कदम्ब डायनेस्टी, इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इसी में हमको पढ़ना है कदम्ब वंश, गंग वंश, ठीक है, और पांड्य वंश, चेर और पांड्य राजवंश, सभी के बारे में हमको यहीं पर जानना है नौवें चैप्टर में। तो हम चर्चा करते रहेंगे, बिल्कुल टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं। फिर इसके बाद में क्षेत्रीय राजवंश के बारे में आपको पढ़ना है। क्षेत्रीय यानी रीजनल डायनेस्टी, जिसमें आपको यादव डायनेस्टी, काकतीय वंश, होयसल वंश, इन सभी वंश के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। फिर इसके बाद में आपको पढ़ना है ग्यारहवें चैप्टर में दक्षिण पूरब एशिया में भारतीय संस्कृति का प्रसार, बृहत्तर भारत के बारे में समझेंगे, यानी ग्रेटर इंडिया, खास करके the spread of Indian culture in South East Asia, इसके बारे में विस्तार से हम लोग जानेंगे। फिर इसके बाद में बारहवें चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे दक्षिण भारत में सामाजिक और आर्थिक जीवन कैसा रहा था, उसके बारे में समझेंगे, social and economic life in South India. तो ये इतने चैप्टर, बारह चैप्टर लगभग आपको पढ़ने हैं, ठीक है, किसमें, ancient history में, ba 4th semester में। अगर आप ba थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा दे चुके हैं तो आप इन चैप्टर्स को अभी से पढ़ना प्रारंभ कर दीजिएगा। और इन सभी की वीडियोस आपको बता दूं जो है SHUKLA STUDYPOINT चैनल पर, यानी इसी चैनल पर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। 2023 वाले जो मॉडल पेपर हैं, 2023 में जो क्लासेस मैंने ली हैं वो क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, तो आप उन वीडियोज़ को जरूर देख लीजिएगा। ओके, धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।